तो आईए आज श्टार्ट करते हैं फंडामेंटल का टॉपिक P&L एप्रोप्रियेशन एकाउंट जब आप क्लास 11 में थे तो आपने P&L एकाउंट बनाना सीखा था तो आईए मैं उसी के आगे next step P&L एप्रोप्रियेशन एकाउंट के बारे में आपको बताने जा रहा हूं और ये किस टाइप से कैसे बनाया जाएगा वो भी बताने जा रहा हूं तो आईए मैं प्राफिट लेता हूँ यानि P&L एकाउंट में जो मेरा net profit आया उसकी value सपोस करता हूँ और एक date भी ले लेता हूँ सपोस करिए date है 31st March 2019 और इस date में profit and loss एकाउंट जब आपने prepare किया तो उसमें net profit की जो value आयी थी उस value को भी ले लेते हैं net profit इस उकल टू रुपीज सपोस करिए 56,200 अब मैं बात करता हूँ P&L appropriation के next step की सपोस करिए आपके partnership में आपकी साजयदारी में 3 partners हैं और उन partners के name है नमबर वन गौरी नमबर टू सोनिया नमबर थ्री रिया और इन तीनों ने अपनी अपनी capital जो है वो फर्म में लाई है सपोस करिए गौरी लेके आई है रूपीज वन लेक और सोनिया रूपीज एटी थाउजन और रिया रूपीज सिक्स्टी थाउजन ओके तो फर्म में total capital present time जो गौरी सोनिया और रिया की है वो वन लेक एटी थाउजन एंड एंड शिक्स्टी थाउजन है अब देखेगा ये क्या है एक फर्म है और इस फर्म में how many partners are there? थ्री नेम देम गौरी सोनिया और रिया ओके ये गौरी की जो capital है वो वन लेक है सोनिया की जो capital है वो 80,000 है और रिया की जो capital है वो 60,000 है अब जब गौरी वन लेक रुपीज लेकर के फर्म में आई है तो वो फर्म से कहती है कि आप मेरी इस वन लेक की capital पे आप मुझे क्या देंगे? तो फर्म कहता है कि मैं आपको इस पे interest दूँगा यानि ये फर्म के लिए एक expense हुआ इसी टाइप से सोनिया की जो capital है उस पे भी फर्म को interest देना है जो रिया की capital है उस पे भी फर्म को interest देना है यानि इस टाइप से सोनिया की capital भी फर्म में आई है रिया की भी आई है और इन सभी पे firm इनको क्या करेगी? interest on capital पे करेगी जो की एक firm के लिए expense है तो आईए मैं यहाँ पे question में point बना लेता हूँ point number one interest on capital be provided at the rate 10% interest on capital be provided at the rate 10% okay पी यह first point हो गया second number two sonia कहती है कि firm में मैं आईजाई imply work भी करती हूँ तो मुझे भी कुछ मिलना चाहिए तो firm कहती है चलिए आपको भी मैं salary दे देता हूँ तो second point बन गया sonia gets a salary point number two sonia gets a salary rupees कितना देंगे बच्चों suppose कर लिजिए 1000 रुपीज पर मन्त अब रिया बोल लही है कि sir firm से कि sir मेरी वज़े से sales प्रोमोट हो रही है तो मुझे भी कुछ मिलना चाहिए तो firm उससे कहती है चलिए ठीक मैं आपको commission दे देता हूँ कॉइंट नमबर थ्री नोट कीजिए रिया गेट्स कनीशन रुपीज कितना बच्चों जूम कर लें as you wish 4000 4000 रुपीज अब परसनल काम के लिए गौरी, सोनिया और रिया firm से कुछ पैसा विड्रा करती है कुछ पैसा गौरी ने विड्रा किया कुछ सोनिया ने विड्रा किया और कुछ पैसा रिया ने भी विड्रा करती है तो firm कहती है जब मैंने आप जब अपनी capital ले के आए तो मैंने आपको interest दिया और जब आप firm से ले रहे हैं तो आप पे भी मैं interest चार्ज करूँगा है न तो firm भी इन partners पे interest चार्ज करता है on drawing तो ये भी एक point बन गया interest on drawing गौरी रुपीज 500 सोनिय रुपीज 400 और रिया रुपीज 300 ये भी point बन गया ओके फिर firm ये सोचती है कि business में काफी up-downs लगे रहते हैं तो इसके लिए वो चाहती है कि कुछ पैसा general reserve में भी transfer कर लिया जाए यानि एक और नया point बन गया point number five transfer to general reserve रुपीज जो भी लेट करना हूँ बच्चों लेट कर लीजिए सपोस करिए 3000 लास्ट में profit be divided in the ratio of 3 ratio 2 ratio 1 ये भी एजिम कर लेता हूँ number six profits to be divided in the ratio 3 ratio 2 ratio 1 अब आपका ये complete question हुआ okay first point in test on capital B provided at the rate 10% PA second point Sonia gets a salary rupees 1000 per month third Rhea gets commission rupees 4000 and in test on drawings Gauri rupees 500 Sonia rupees 400 and Rhea rupees 300 and fifth point transfer to general reserve rupees 3000 and last point profit to be divided in the ratio 3 ratio 2 ratio 1 आईए अब मैं किस टाइफ से कैसे किस point से start करता हूँ और कैसे P&L appropriation account prepare करता हूँ तो first number पे मुझे P&L appropriation account का structure बनाना है बनाईए वहीया किस टाइप से कैसे structure बनेगा आईए देखते हैं P&L appropriation account बनाई आईफार्ड एर इंडिंग 31st मार्च 2,090 उके टू साइड में रहेगा डेविट and credit कर दी तो बटा फर्स्ट कॉलम है पर्टिकुलर का सेकेंड कॉलम है एमाउंट से रिलेटेड ये डेविट साइड के हुए और क्रेट साइड में सेम टाइप से पर्टिकुलर्स एंड एमाउंट फर्स्ट नमबर पे प्रोब्लम कहां से स्टार्ट होती है जो प्रॉफिट मुझे पी एंड एल एकाउंट प्रपेर करने से मिलता है उस से यानि बाई नेट प्राफिट जैसा कि आप जानते हैं कि ये एक नॉमिनल एकाउंट होता है और नॉमिनल एकाउंट में जितने भी एक्सपेंसेज होते हैं जो फर्म के होते हैं वो डेविट साइड होते हैं जितनी भी इंकम्स होती हैं फर्म की वो सारी की सारी क्रेड़िट साइड में होती है तो आएए बाई नेट प्रावफिट फर्स्ट पॉइंट एंड इमाउंट गिवेन 56,200 ओके फर्स्ट पॉइंट इंट्रेस्ट आन कैपिटल भी प्रोवाइड़ आइट दी रेट 10% पी ए पार्टनर्स की कैपिटल पे जो इंट्रेस्ट पे किया जाता है वो फर्म के लिए एक्स्पेंस होता है और मैंने बताया कि यह nominal account होता है और nominal account में सारे expenses जो firm के होते हैं वो डेविड आते हैं तो two interest on capital Gauri, Sonia and Ria Gauri, Sonia, Ria 1 lakh into 10 upon 100 mean 10,000 Same type say Sonia, 8,000 And Ria, 6,000 Yani total interest on capital will be 24,000 Okay Second point Sonia gets a salary rupees 1,000 per month ये भी firm के लिए expense है यानि two क्या लिखेंगे Sonia's salary account Two Sonia's salary account 1,000 rupees per month mean 1,000 into 12 is equal to 12,000 Okay Now third point Ria gets commission Rupees 4,000 ये भी expense हुआ Two Ria's commission 4,000 rupees Okay Next four number Interest on drawings Gauri 500 Sonia 400 And Ria 300 Interest on drawings जो पैसा फर्म से Gauri, Sonia और Ria ने विट्रा किया है उस पे जो interest charge किया जाएगा वो फर्म के लिए income होगी तो ये credit point है यानि कि by Interest on drawings Gauri, Sonia, Ria Gauri की 500 Ria 400 Sorry, Sonia 400 And Ria 300 Total 5493 1200 Okay Now transfer to general reserve Affirm जो business में ups down होंगे उसके लिए जो पैसा general reserve में transfer कर रही वो भी expense की category क्या यानि कि 2 Transfer to general reserve amount 3,000 पैटा हो गए सारे points Okay अब आते हैं next point पे Profit to be divided in the ratio तो first number पे मुझे profit निकालना है How much profit यानि balance कीजिए total 5,1,2,2,4,6,1,7,5 यानि credit side जो balance है वो मेरा है 57,400 same amount अब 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 भार दीजिए फिल कर दीजिए देविट side में 57,400 400 अब बैलेंस जो भी बैलेंस इफ ग्रेडिट side एक्सेस देन वी फाइंड प्राफिट और इफ डेविट side एक्सेस देन वी फाइंड लॉस इस P&L appropriation के structure में मुझे क्या देखने को मिला Profit To Profit Transfer to Capital Account Gauri Sonia And Area Amount 0000 00 00 4 4 14,400 रुपीज का Farm में Profit हुआ है अब इस Profit को मुझे ये जो Partners हैं आपके Gauri, Sonia और Ria इनके इस Ratio में Distribute कर लेना है 3, 2, 1 में देखें कितना कितना पैसा कितना कितना Profit इनके Account में Transfer होना चाहिए Gauri Sonia And Area 14,400 6, 2 स 6, 6 वं जा 6, 6 तूजा 6 व्या है 7200 and Sonia 4800 and Ria 2400 7200 4800 किसी भी टाइप का कोई confusion बुली बचो आपने सारी points के लिए का लिए कि ये profit कहां से मुझे मिला था P&L account से इस date पे P&L account प्रपेर किया गया ये partners हैं आपके Gori, Sonia and Ria इनकी capital से हैं ये और conditions से हैं ये ओके ये